Good morning students, welcome to DSS Online Classes. Today I am going to start your previous new chapter, chapter 17, Here Comes a Later. We will learn our chapter 17, Here Comes a Later. और हम जानेंगे जो लेटर हम पोस्ट बॉक्स में डालते हैं, वहां से लेकर हमारे पहुँचने तक छिट्टी को कौन-कौन से रस्ते से होकर गुजरना पड़ता है. बच्चो, अगर हमें अभी किसी को मेसेज पास करना हो, या फिर किसी को हैपी बड़े बोलना हो, या फिर किसी चीज की भी बधाई देनी होती हो, तो हम क्या करते हैं? हम मुबाईल उठाते हैं और फोन करते हैं और तुरंत ही बात कर लेते हैं. लेकिन आज से 10-15 साल पहले जब हमारे पास मुबाईल फोन नहीं हुआ करता था, तब एक दूसरे को चिठी या फिर मैसेज पास करने का एक ही तरीका होता था, वो है चिठी लिखने का मैथड. उसी तरीके की एक चिठी रीना नाम की एक लड़की ने अपने फ्रेंड एहमद को लिखा है, रीना जो की अगरतला में रहती है और उसका फ्रेंड एहमद दिल्ली सिफ्ट हो गया है. रीना लिखती है, एहमद यू टेल, हाओ आल यू, वी अल, फ्रेंड्स, मिस यू अलोट, होप यू विल, कम टू अगरतला इंदो वकेशन, रीना लिखती है, एहमद तुम कैसे हो, हम सब सारे दोस्ट तुमको बहुत मिस करते हैं, आसा करती हूँ कि अगरतला तुम लिख कर अपनी बात को बता सकते हैं, उन्हें मैसेज पास कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं, अगरतला कहां पर है, तो यह है हमारा प्यारा भारत, और भारत के ही एक राज, प्रिपुरा की कैपिटल है, अगरतला, जहां पर रीना रहती है, और यह है दिल्ली, जहां पर लेटर चोड़ा है और लेटर पास करते हुए दिल्ली तक पहुंचा है तो रीना ने अगरतला के एक पॉस्ट बॉक्स में एक लेटर पोस्ट किया जो की ट्रावल करते हुए दिल्ली तक पहुंचा है So let's learn about the journey about the letter चलिए letter के जो journey होती है जैसे कि जहां से हम post करते हैं वहां से लेकर जहां वो पहुंसता है वहां तक की journey के बारे में चलिए जानते हैं I am a letter, मैं एक letter हूँ A letter written with a pen and paper by Rina to her friend Ahmed Rina ने मुझे pen and paper के द्वारा letter लिखा है Ahmed को I was put in a letter box फिर मुझे एक letter box में रखा The postman took me out and put me in a big bag उसके बाद postman आते हैं और उस मुझे letter box से निकलते हैं और बड़े इस bag में रख देते हैं Taking a right on the postman's bicycle, I reached the post office उसके बाद postman अपने bicycle पर मुझे रख कर post office पहुँचाते हैं There I was taken out of the big bag and stamped hard फिर वहाँ पर मेरे उन्होंने मुझे क्या किया अपने big bag से निकाला और वहाँ पर stamping की जाती है Stamping का मतलब होता है कि जहां से letter सुरवात होता है मतलब कि जहां पर में letter को letter box में डालते हैं वही का वहाँ पर address stamp किया जाता है तो stamp was अगरतला तो चिठी खा जर्नी कहां से start हुआ था अगरतला से start हुआ था तो stamp कहां का लगा अगरतला का लगा from where my travel began जहां से मेरी जर्नी स्टार्ट होई तो सबसे पहले क्या किया सबसे पहले मैंने एक letter लिखा मतलब कि रीना ने एक letter लिखा और उस letter को एक letter box में post किया उसके बाद postman आते हैं और उस letter को बड़े इस bag में लेकर जाते हैं और उसको कहां ले जाते हैं एक post office पर ले जाते हैं उसके बाद वहाँ पर stamping की जाती है मतलब कि वहाँ पर stamp किया जाता है कि यहां से letter की journey स्टार्ट हुई है चलिए देखते हैं अभी letter को कौन कौन से रास्ते से होके जाना है After getting stamped I reached another big bag Stamp लगने के बाद मुझे एक big bag में रख दिया गया This bag had many more letters all heading for Delhi इस bag में बहुत सारे letters थे जो दिल्ली के लिए थे The red postal van dropped me at railway station उसके बाद एक red postal van हम लोग को railway station पहुचा दी There I got into a train going to Delhi उसके बाद सारे letters को ऐसे बोरे में रख दिया गया और train में रखा गया जो Delhi की तरह जा रही थी After a long journey of 5 to 6 days I risk Delhi 5 से 6 दिन की लंबी यात्रा के बाद मैं Delhi पहुच गया I was sorted as per the area mentioned in the address written on me उसके बाद सारे letters को छाटा गया area wise जो address उस पे दिया गया है मतलब कि किस area में चिठी को पहुचाना है इस तरह के से चाट दिया गया One more stamp was pushed on me उसके बाद last में एक और stamp Delhi का लगा Finally the postman dropped me at Ahmed's house Finally मुझे postman ने Ahmed के घर पहुचा ही दिया Let us revise again the journey of a letter तो चलिए देखते हैं Letter लिखने से लेकर पहुचने तक का सफर कैसे होता है number one to eight तो सबसे पहले हम लिखते हैं एक letter that is number one उसके बाद उस letter को एक red color के letter box में post कर देते हैं फिर उसके बाद आते हैं postman और letters को निकाल कर छाटते हैं और उसको ले जाते हैं stamp करते हैं that is number four stamp करने के बाद सारे letters को एक जगा रखा जाता है कि पता चले कि कौन सा चिठी या फिर letter कहां का है जैसे कि कोई चिठी गुजरात की है राजिस्थान की है ओडिशा की है उसको छाटा जाता है और छाटने के बाद उसको पहुँचाया जाता है जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं लिखा है देली मत्तब कि यह सारी चिठी या देली के लिए है उसके बाद फिर से उस letter को पोस्ट कर दिया जाता है जो address दिया गया रहता है फिर वहां पर जाने के बाद अगर देली चिठी पहुँच गई तो देली का फिर से stamp लगाया जाता है और उसके बाद चिठी हमारे पास पहुँच जाती है राइट अ लेटर टू यूर फ्रेंड जैसे रीना ने अपने फ्रेंड एहमद के लिए एक लेटर लिखा है आपको भी अपने फ्रेंड के लिए एक लेटर लिखना है सारे लोगों ने लेटर तो लिख लिया बट वेर दू वी पोस्ट इट सो वी पोस्ट इन लेटर बॉक्स तो लेटर लिखने का भी एक तरीका होता है चलिए देखते हैं लेटर को कैसे लिखते हैं तो letter लिखने में सबसे पहले start करते हैं address से जहां से हम letter को लिख रहे हैं वहां का सबसे पहले address देते हैं और उसके बाद जिसके लिए लिख रहे हैं जैसे कि मैंने लिखा है अपने friend रुद्रा के लिए Dear Rudra, तो सबसे पहले आप अपने friend का नाम यहां पर लिखेंगे यहाँ पर लिखना है Your lovingly साच्ची and सच्चम तो आपका जिसको आप लिख रहे हैं उसका नाम उपर होना चाहिए और आपका नाम last में होना चाहिए Let us make a letter box for the class चलिए एक letter box बनाते हैं तो letter box बनाने के लिए या तो कोई empty box ले सकते हैं या फिर किसी डबे को आप paint करके ऐसा letter box आप बना सकते हैं ऐसा letter box आप भी बना सकते हैं तो ये तो हुई letter को letter box में डाल कर हम अपनी चिट्टी को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा सकते हैं तो चिट्टी भेजने के लावा क्या और कोई जरिया है जिससे हम अपने दोस्तों को message भेज सकते हैं तो हाँ पहले जब आने के लोग इस तरीके के telephone का यूज किया करते थे अपनी बात को एक जगह से दूसरी जगह पहुचाने के लिए और जब हमारे देश में टीवी नहीं हुआ करता था तो उस समय के लोग अपनी आसपास की न्यूज को सुनने के लिए इस तरीके का रेडियो का यूज किया करते थे फिर आया टीवी तो चिट्टी भेजने के अलावा पहले के लोग टेलिफून का भी यूज किया करते थे